नमस्कार दोस्तों, पर फिर स्वागत है आपके अपने चैनल Fantasy Win Prediction में। तो दोस्तों, मैं जो मैच कवर करने वाले हैं बुखातिर टी ट्वेंटी लीग का फर्स्ट सेमीफाइनल मैच है, जो कि दोस्तों पे खेला जाएगा। F M versus P S M teams के बीच डीप करेंगे इस वीडियो में। फुल स्टेप इन्फो दोनों टीमों के एक एक प्लेयर के stats according to batting order से आपको बता दूंगा। इस मैच का टीम कॉम्बिनेशन क्या रहने वाला है हमारा, वो भी आपको इस वीडियो से मिलने वाला है। दोस्तों, वीडियो लाइक करके आपने शुरुआत करना, आपका एक लाइक हमें उत्साहित करता है कार्य करने के लिए। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर लें, जिससे आने वाले मैचेस की वीडियो आपको टाइम पर मिलती रहे। दोस्तों, जो हमारा फाइनल अपडेट आपको मिलेगा, जो हमारी फाइनल टीम मिलेगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, तो आपने जल्दी से जाके हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक मिल जाएगा आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में पिन किया हुआ लिंक पे क्लिक करके तुरंत आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों, कभी कभार लिंक वर्क ना करे तो आप डायरेक्टली टेलीग्राम पे सर्च करके चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पे जाके सर्च करें at the rate real F W P, आपको Fantasy Win Prediction का चैनल दिखेगा। उन्नीस हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर का चैनल होगा, वही हमारा एकमात्र रियल चैनल है और उसी चैनल को आपने ज्वाइन करना। दोस्तों, बात कर लेते हैं मैच की। तो मैच अब से कुछ देर बाद रात्रि में दस बजे से स्टार्ट होगा और दोस्तों मैच होने वाला है शारजाह क्रिकेट स्टेडियम के अंदर मैच खेला जाएगा। यदि बात करें दोस्तों मैं विकेट की, तो यहाँ का विकेट ओवरऑल बैलेंस रहता है और दोस्तों काफ़ी सारे मैचेस इस वेन्यू पे खेले जा चुके हैं। इस टूर्नामेंट के ऑलमोस्ट सारे मैचेस वेन्यू पे खेले गए, तो विकेट धीरे धीरे थोड़ा सा स्लो डाउन भी हुआ है। अब स्पिनर्स को भी ठीक ठाक यहाँ पे टर्न मिल रहा है। हालांकि दोस्तों अभी भी जब बॉल नया रहता है तो उसमें पेसर्स को शुरुआती ओवर्स में थोड़ा सा मूवमेंट मिलता है। यदि स्कोरिंग की बात करें तो दोस्तों टी ट्वेंटी में इस वेन्यू पे एक सौ पचास से एक सौ सत्तर के बीच स्कोरिंग होती है। मतलब बैटर्स के लिए भी थोड़ा सा आसान है बैटिंग करना, क्योंकि बाउंड्रीज यहाँ की थोड़ा सा छोटी होती है शारजाह के विकेट की। पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पे एफ एम टीम्स की। तो इस टीम ने इस टूर्नामेंट में चार मैच खेले हैं और चार के चारों मैच टीम जीत के आ रही है और इस मैच में भी टीम मजबूत रहने वाली है। हालांकि दोस्तों सेमीफाइनल का मैच है, दोनों टीमें अच्छा टूर्नामेंट में करके सेमीफाइनल पहुंची हैं, लेकिन दोस्तों एफएम की टीम टेबल टॉपर रहे हैं, टेबल के टॉप पे मौजूद थे, चार के चारों मैच इन्होंने जीते। वही दोस्तों जो दूसरी टीम है पीएसएम की टीम, इन्होंने भी चार में से तीन मैच में जीत हासिल किया हुआ था, लेकिन इस मैच में दोस्तों आपकी जो फेवरेट टीम रहने वाली है वो यहाँ पे आपकी एफएम की टीम रहने वाली है, क्योंकि दोस्तों इनकी टीम में बहुत सारे प्लेयर ऐसे हैं जो ये कि इंटरनेशनल टीम से खेलते हैं और उनका रिसेंट फॉर्म भी बढ़िया है, तो ये टीम को फेवर में आप टीम बना सकते हो। हालांकि दोस्तों एक दो कॉम्बिनेशन आप बराबर के भी बनाइएगा, क्योंकि सेमीफाइनल का मैच है, प्रेशर रहता है, तो आप समझ सकते हैं। इनकी तरफ से आपको ओपनिंग करते दिखेंगे रोहन मुस्तफ़ा और उनके साथ ओपन करने आएंगे अंसार खान। बात करें दोस्तों मुस्तफ़ा की, लेफ्ट हैंड बैट्समैन है, right arm medium pace bowling करते हैं। लास्ट गेम में चौंसठ रन की धमाकेदार इनिंग खेली, उसके पहले वाले गेम में सैंतीस का स्कोर किया था। और दोस्तों लास्ट गेम में चार ओवर डाल के एक विकेट निकाले, उसके पहले पाँच विकेट निकाले थे, मतलब आधी टीम को खुद ही समेट दिया था। उसके पहले एक मैच मिस किया था, शुरुआत में भी दो विकेट निकाले थे और चार चार ओवर की बॉलिंग ऑल ओवर स्टार मैच में उनके लिए देखिए चार ओवर थ्री पॉइंट टू लगभग चार ओवर ये था और पहले मैच में चार ओवर। तो मस्ट पिक है, कैप्टनसी की सबसे सेफ ऑप्शन आपके लिए स्मॉल लीग में रहने वाले हैं। इनके साथ ओपन करने आएंगे Ansar Khan, right hand batsman, right hand medium pace bowler. Form उतना अच्छा नहीं चल रहा है, लेकिन फिर भी स्ट्रॉन्ग टीम के प्लेयर हैं। ओपनिंग करेंगे तो अपनी टीम में प्लेयर जरूर लीजिएगा। लास्ट गेम में इन्होंने पाँच रन किए, उसके पहले वाले गेम में तैंतीस और पहले गेम में अठारह का स्कोर किया था। वन डाउन बैटिंग करते दिखेंगे Abdul Shakoor, right hand batsman, wicket keeper बल्लेबाज, काफ़ी अटैकिंग क्रिकेट खेलते हैं, जबरदस्त हिटर हैं और किसी भी बॉल को बाउंड्री के बाहर फेंक सकते हैं, इतना क्षमता रखते हैं। यूएई की नेशनल टीम में से भी खेल चुके हैं। कुछ टाइम पहले यूएई के टीम में डेब्यू किया था, लेकिन बीच में थोड़ा सा फॉर्म खराब हो गया था, इस वजह से फिर थोड़ा सा बाहर हो गए थे, डोमेस्टिक खेल रहे थे, लेकिन अब फॉर्म ठीक ठाक गाड़ी रफ्तार पकड़ रही है। लास्ट गेम में उन्होंने तैंतालीस रन की not out inning खेले, उसके पहले अठारह और छब्बीस के स्कोर हैं, जबरदस्त हिटर है, मस्ट पिक है। अपनी टीम में एज अ प्लेयर जरूर ट्राई करिएगा, आपको वन डाउन बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। टू डाउन बैटिंग करते हुए देख सकते हैं Mohammad Usman left hand batsman last game में not out पंद्रह किए थे, उसके पहले वाले गेम में तिरसठ और छत्तीस के दो जबरदस्त स्कोर थे। पार्ट टाइम ऑफ थोड़ा बहुत बॉलिंग भी कर सकते हैं, यहाँ पे दो ओवर डाले थे, एक विकेट मिला था, तो मतलब बॉलिंग आप रेगुलर नहीं करते हैं, सिर्फ बैटिंग ही रेगुलर करते हैं। लेकिन दोस्तों पार्ट टाइम कभी कभार टीम यूज कर लेती है और लेफ्ट हैंडर्स के कभी कभार डाल देते हैं, लेकिन एक अच्छे बैट्समैन है, अपनी टीम में एज अ प्लेयर जरूर ट्राई करिएगा। टू राउंड बैटिंग करेंगे, बैट फर्स्ट होता है तो ग्रैंड लीग में अब्दुल शकूर और मोहम्मद उस्मान को एक आध टीम में ट्राई कर सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टन के रूप में, यदि आप ज़्यादा टीम से जेल खेलते हो, क्योंकि ये लोगों के पास क्षमता है कभी भी बड़ी इनिंग खेल सकते हैं। नंबर पाँचों बैटिंग ऑर्डर रहेगा आर्यन लाकरा का, जो कि लेफ्ट हैंड बैट्समैन है और ब्रेक बॉलिंग करते हैं। लास्ट गेम में चार ओवर पूरे डाले, विकेटलेस रहे। उसके पहले वाले गेम मिस किया था, उसके पहले वाले गेम में चौवन रन के थे, दो विकेट निकाले थे, चार ओवर डाले थे, उसके पहले अठारह किए थे। अभी उन्होंने चौवन रन की इनिंग इसलिए खेल दी थी क्योंकि सेकंड लास्ट मैच जो हुआ था इस टूर्नामेंट का, इस टीम का, उसमें उन्होंने ओपन करा हुआ था। क्यों ओपन करा हुआ था? क्योंकि उस मैच में अब्दुल शकूर, अंसार खान, रोहन मुस्तफ़ा तीनों प्लेयर नहीं खेले थे। जब ये तीन नहीं खेले थे तो ऑटोमेटिक आर्यन लाकरा को ओपन करना पड़ा था और उस मैच में भी इस टीम ने जीत हासिल किया हुआ था। लाकरा ने भी अच्छी नहीं खेलती, मतलब इस टीम के पास एक से एक बल्लेबाज हैं, एक नहीं खेलते दो तीन इंपॉर्टेंट प्लेयर को बिठा देते हैं, फिर भी टीम मैच जीत जाती है। तो आप समझ सकते हैं कि कितनी मजबूत है। इसके तीन प्लेयर नहीं खेले फिर भी टीम मैच जीती। अभी जब ये सारे प्लेयर खेल जाएंगे तो टीम कितना मजबूत हो जाएगी, इसलिए मैं कह रहा हूँ एफएम की टीम इस मैच में उनको फेवरेट रखिएगा। तो आर्यन लाकरा आपकी टीम में मस्ट पिक रहेंगे, क्योंकि चार चार ओवर की जब भी खेलें चार ओवर अपनी कंप्लीट डालते हैं। हालांकि विकेट सिर्फ चार मैच में दो ही ले पाए हैं, चार मैच तीन मैच खेले यहाँ पे दो ही विकेट ले पाए, लेकिन बैटिंग से भी अच्छा स्कोर है। यदि बैट फर्स्ट होगा तो ग्रैंड लीग में कैप्टन जरूर करिएगा लाकरा को, क्योंकि नंबर पाँच के आसपास बैटिंग करेंगे तो जिस टीम को बैट फर्स्ट होगा तो फिर स्वाभाविक है बैटिंग आ ही जाएगा, पंद्रह सोलह ओवर तक तो आ ही जाएगा, क्योंकि सामने वाली टीम इतनी भी कमजोर नहीं कि विकेट नहीं गिरेंगे, तो बैटिंग आ जाएगा। तो पंद्रह बीस रन में बैटिंग से कर दिया और बॉलिंग से एक दो विकेट निकाल गए तो ग्रैंड लीग में कैप्टन जरूर बना दीजिएगा टीम में। और ये तो मतलब सवाल ही नहीं होता कि ऊपर के प्लेयर आज के मैच में नहीं खेलेंगे, सारे प्लेयर खेलते हुए नजर आएंगे, तो आपको लाकरा नीचे ही खेलते हुए दिखने वाले हैं, लेकिन फिर भी कैप्टन आप जीएल में कर सकते हैं। बात करें दोस्तों अब्दुल गफर के लेफ्ट आर्म पेसर है, लास्ट गेम में तीन ओवर डाल के चार विकेट निकाले, उसके पहले तीन ओवर डाल के दो विकेट निकाले, उसके पहले दो पे जीरो, उसके पहले चार पे। तो बॉलिंग उन्होंने पूरे टूर्नामेंट में ठीक ठाक अच्छी की हुई, टोटल सात विकेट मिला हुआ चार मैच में। एक मैच में यहाँ पे पैंसठ की इनिंग क्यों दिख रही है मैं बता दे रहा हूँ। इस मैच में इसको टीम ने इस प्लेयर को प्रमोट किया था नंबर चार पे, थोड़ा सा ऊपर भेजा गया था सेकंड लास्ट मैच में, वहाँ पे उन्होंने पैंसठ रन की धमाकेदार इनिंग खेल दी, not out आए थे लास्ट तक। तो बैटिंग करने की क्षमता इनके बॉलर्स में भी है, इसलिए कह रहा हूँ बहुत मजबूत है टीम भाई, किसी को भेज देंगे वही फोड़ देगा, तो इनको भी अपनी टीम में एज ए प्लेयर रखिएगा। बैटिंग के हिसाब से नहीं, बॉलिंग के हिसाब से, क्योंकि बॉलिंग लगातार तीन तीन ओवर के आसपास आपको करके देंगे तो एक आध दो विकेट बॉलिंग से ले जाएंगे, तो बैटिंग से बैट फर्स्ट होगा तो रन भी बना सकते हैं। यदि बैटिंग आगे कोई आर्यन लाकरा के बाद जस्ट आने चाहिए, इनको इंपॉर्टेंट है, जरूर ट्राई करिएगा। इनके जो हिटर हैं अमजद गुल और यहाँ से सैयद हैदर कुछ खास नहीं कर पाए। हैदर ने एक मैच में इकतालीस जरूर किए थे, लेकिन अमजद गुल के बल्ले से वो भी नहीं निकला। तो हैदर तो इस मैच में खेलेंगे क्योंकि इस टीम को हैदर भी बाहर हो सकती हैं क्योंकि उस टीम का अब्दुल शकूर जैसा प्लेयर है जो कीपिंग करेगा। तो इन दोनों के प्लेस में एक चेंज टीम कर सकती है, क्योंकि इन दोनों का मुझे कुछ उतना खास अभी तक इस टूर्नामेंट में दिखा नहीं। नीचे देखें दोस्तों मोहम्मद मुदस्सर एक आध दो ओवर डाल रहे हैं, रिस्की ऑप्शन नहीं, हालांकि एक आध दो विकेट मिल जाता है, लेकिन ग्रैंड लीग के रोटेशन में देखिए स्मॉल लीग छोड़ दीजिए। उमर अली की बात करें right arm medium last game में चार ओवर डाले, विकेट लेस रहा, उसके पहले एक पे जीरो, उसके पहले यहाँ पे तीन ओवर चार ओवर डाल के तीन विकेट निकाले। हैदर अली की बात करें एक एक विकेट शुरू में मिला हुआ था, यहाँ पे दो विकेट मिले थे, चार मैच में चार विकेट हैं। दोस्तों इन दोनों का ओवर क्यों कट हुआ था यहाँ पे या सेकंड लास्ट मैच में? हैदर अली ने दो ओवर डाले, उमर अली ने एक ओवर डाले, क्यों मैं आपको रीजन बता देता हूँ। सेकंड लास्ट मैच में क्या हुआ था, यहाँ पे रोहन मुस्तफ़ा ने भाई चार ओवर डाल के अकेले ही पाँच विकेट ले लिए थे, तो विकेट नहीं बचे तुम दोनों के लिए, तो उन दोनों को ओवर मिला, उन्होंने पाँच विकेट ये ले गए थे। और नीचे चलेंगे तो दोस्तों यहाँ से दो विकेट अब्दुल गफर ने ले लिए थे तीन ओवर पे, और नीचे चलेंगे तो मुदस्सर ने दो विकेट लिए, तो नौ विकेट तो ऑलरेडी गिर गए थे। ये तीनों बॉलर शुरू में बॉलिंग करते हैं तो लोगों ने गिरा दिए थे, तो जब बाद में बॉलिंग करने आए थे तो विकेट ही नहीं बचे थे उमैर अली और हैदर अली के लिए, इसलिए इन दोनों को ओवर यहाँ पे कम दिख रहे हैं। नहीं तो निश्चित तौर में चार ओवर अपने पूरे करते हैं। आज सामने वाली टीम उतनी कमजोर नहीं है कि इतना जल्दी आउट हो जाएंगे, तो आज ये दोनों अच्छी खासी चार चार ओवर की बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, तो दोनों में से एटलीस्ट एक जरूर ले लीजिएगा, बॉल फर्स्ट हो तो दोनों को ले सकते हैं। बेंच में प्लेयर हैं, इनमें से एक प्लेयर की वापसी हो सकती है, अलीशान शराफू शुरू में दो मैच खेले थे, दो फिफ्टी मारी थी, तो टीम इनको खिला सकती है अपनी बैटिंग मजबूत करने के लिए। वैसे भी टीम बैटिंग बहुत मजबूत है, यदि अलीशान शराफू आएंगे तो इन दोनों में से किसी की जगह अलीशान शराफू इस मैच में आ सकते हैं, और आएंगे तो फिर वो नंबर पाँच छः के आसपास वो भी खेलेंगे, क्योंकि ऊपर तो जगह ही नहीं खेलने के लिए, तो बहुत मजबूत मुझे टीम नजर आ रही। तो दोस्तों आपके सामने एफएम का परफॉर्मेंस है, expected playing eleven with batting order लगभग आपको देखने को मिल सकता है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इस मैच की जो हमारी दूसरी टीम रहने वाली है पीएसएम की टीम, ये भी ठीक ठाक है, चार पाँच प्लेयर आप इसके भी ले सकते हो। लेकिन दोस्तों उससे पहले बता दूं मैच का फाइनल अपडेट और फाइनल टीम टेलीग्राम पे आपको मिलेगा। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में लिंक है टेलीग्राम का, क्लिक करके जुड़ जाइए टेलीग्राम से, क्योंकि सारा कुछ अपडेट और फाइनल टीम वहीं मिलने वाला है। चार मैच पीएसएम ने खेले इस टूर्नामेंट में, तीन मैच में जीत हासिल किया हुआ, एक मैच में हार का सामना करना पड़ा। और वो मैच जिस टीम से हारे थे उस टीम का नाम था टीबीएस, और अगले मैच में उन्होंने टीबीएस को फिर से हरा दिया था। तो टीम अच्छी है, उतनी भी बेकार नहीं है, चार पाँच प्लेयर ले सकते हो। इनकी तरफ से ओपनिंग करते हुए देखेंगे अब्दुल्ला अजहर, उनके साथ ओपन करने आएंगे दाऊद इजाज। बात करें दोस्तों अजहर की, लास्ट गेम में पैंतालीस की, उसके पहले ग्यारह जीरो छत्तीस का स्कोर है। तो चार में से दो इनिंग इनकी अच्छी हैं, एक छत्तीस की है और एक पैंतालीस की है। एक मैच में बंदे ने चार ओवर डाल दिए थे जहाँ पे एक विकेट मिला था, लेकिन बड़ा मैच है तो बॉलिंग से रिस्क नहीं लेंगे। लास्ट मैच में भी, लास्ट जो क्वार्टर फाइनल मैच खेलता वहाँ पे भी उन्होंने एक, एक भी ओवर की बॉलिंग नहीं कराई। पार्ट टाइम बॉलर है, कभी कभार तीन चार ओवर डाल देते, कभी नहीं डालते। तो ऐसे इंपॉर्टेंट मैच में हो सकता है बॉलिंग ना करने आए, क्योंकि जो इंपॉर्टेंट मैच होते हैं वहाँ पे मेन बॉलर से ही टीम ज़्यादातर बॉलिंग कराती है, पार्ट टाइमर्स पे रिस्क नहीं लेते हैं। लेकिन फिर भी ऑलराउंडर सेक्शन में मिलेगा, यदि आप ले पा रहे हैं तो निश्चित तौर पर लीजिए। हाँ, बैटिंग से भी थोड़ा बहुत रन कर सकते हैं। दो मैच में फेलियर भी हैं, इस चीज़ को भी आपने ध्यान देना है, लेकिन अच्छे ठीक ठाक से पिक रहने वाले हैं। एज अ प्लेयर यदि आप ले पा रहे हैं जरूर ट्राई करें, स्मॉल लीग में नहीं ले पा रहे हैं तो जीएल जरूर ले लीजिएगा। बात करें दोस्तों दाऊद इजाज की, राइट हैंड बैट्समैन है, विकेट कीपिंग भी करेंगे, क्योंकि इस टीम के पास इनके अलावा कोई दूसरा कीपर है नहीं। लास्ट गेम में बासठ किए थे, उसके पहले चौवालीस, उसके पहले आठ और तिहत्तर का स्कोर है। तो चार में से तीन ज़बरदस्त नहीं, जिसमें से दो फिफ्टी हैं और एक फोर्टी प्लस है। मस्ट have pick, अपनी टीम एज अ प्लेयर जरूर ट्राई करें। यदि इस टीम का सबसे कोई टैलेंटेड बल्लेबाज है तो दाऊद इजाज है, जरूर कीपिंग सेक्शन से आपकी टीम में होना चाहिए। आमिर हमजा की बात करें, right hand batsman, right hand medium pace bowler, important match, अच्छा खासा बॉलिंग भी करना चाहिए। लास्ट गेम में पच्चीस की, उसके पहले शतक, उसके पहले इकसठ और बीस का स्कोर है। एक अर्धशतक, एक शतक, दो बीस, बीस प्लस के स्कोर। हर मैच में परफॉर्मेंस है, बॉलिंग से विकेट नहीं है भाई। यहाँ पे दो मैच में एक एक ओवर डाला, एक मैच में चार ओवर डाला, लेकिन विकेट नहीं मिला, लेकिन फिर भी कैप्टन वाइस कैप्टन मार सकते हो। काफ़ी टैलेंटेड ऑलराउंडर है, इंपॉर्टेंट मैच है तो हो सकता है अच्छा खासा बॉलिंग भी करते हुए दिखें। दो तीन कुछ ओवर तो डालेंगे आज भी, तो अपनी टीम में जरूर रखेगा। और इस टीम से यदि कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए मैं आपको ऑप्शन दूँ तो दाऊद इजाज, आमिर हमजा, ये दो प्लेयर इस टीम से कैप्टन वाइस कैप्टन के अच्छे ऑप्शन है। कमर को भी अपनी टीम में जरूर रखिएगा। राइट एंड मीडियम बस बॉलिंग करते हैं। लास्ट गेम में लगभग तीन ओवर कराए, तीन विकेट निकाले, उसको पहले बयासी और चालीस का स्कोर है। ये बहुत कमजोर टीम के आया था, जिस टीम की सबसे कमजोर टीम है ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं। उस मैच में तो भाई पीएसएम ने कमाल ही कर दिया था। उस मैच में क्या हुआ था आप देखिए, सेकंड लास्ट मैच जो टीम का था, इन्होंने बयासी मारे थे, इन्होंने एक सौ एक मारे थे, कमजोर टीम के अगेंस्ट। तो हैं बैटिंग कर सकते हैं, लेकिन बस यही है इस बार सामने मजबूत है तो कमर के लिए उतना अच्छा नहीं, मतलब उतना ईजी नहीं होगा, लेकिन बॉलिंग दो तीन बार डाल रहे हैं हर मैच में, तो अपनी टीम एज अ प्लेयर जरूर ले सकते हो। बात करें तो रजा फरजान की लास्ट में आके हिटिंग कर सकते हैं, थोड़ा बहुत बॉलिंग करेंगे दो तीन बार की। लास्ट गेम में दो विकेट निकाले, उसके बाद एक मैच में चार विकेट था, यहाँ विकेट लेते थे, टोटल छः विकेट ले चुके हैं, तीन मैच खेले हैं, एक मैच में चौबीस का स्कोर भी है, तो अपनी टीम एज अ प्लेयर आप इनको भी पिक कर सकते हो, एक अच्छे पिक आपके लिए रहने वाले हैं। बात करें दोस्तों अब्दुल हाफिज अफरीदी की, टी टेन के अंदर बंदे ने नौ मैच में एक सौ इक्यासी किए थे। अभी यहाँ पे तो बैटिंग से हाथ घुमाने का मौका मिला नहीं, बॉलिंग पार्ट टाइम करते थे टी टेन में, लेकिन यहाँ पे अच्छा खासा मिल रहा है। लास्ट गेम में चार ओवर डाल, दो विकेट, उसको पहले दो ही ओवर मिले थे, तो सिर्फ ग्रैंड लीग ट्राई करेगा। यहाँ से हसीबुर रहमान छोड़ दिए, मुझे कुछ खास लगे नहीं। हतान का भी सेम हाल है, एक मैच में एक ओवर डाल रहे हैं, शुरू में बॉलिंग नहीं डाल रहे तो इनको भी आप छोड़ सकते हो। जिसान कमाल का भी सेम हाल है, एक दो ओवर मिल रहा है तो इनको भी आप छोड़ दीजिए, कोई मतलब नहीं है। इरशाद को ग्रैंड लीग के अंदर ट्राई कर सकते हो। ओवरऑल दोस्तों इस गेम में तीन छः विकेट है, लास्ट गेम में तीन ओवर डाले, उसके बाद दो ओवर, तो दो तीन ओवर डाल सकते हैं। जील में ट्राई कर लीजिएगा। सैफ भट्ट भी लास्ट गेम में तो अच्छी बॉलिंग की, चार ओवर डाल के दो विकेट निकाले, लेकिन सैफ भट्ट ने ठीक ठाक बॉलिंग इस टूर्नामेंट में करी है, उतना विकेट नहीं ले पाए हैं। विकेट लास्ट गेम में दो विकेट मिलते, लेकिन उसके बाद देखिए दो पे जीरो, दो पे जीरो, चार पे जीरो, विकेट नहीं मिल रहे। सिर्फ जीएल स्मॉल लीग बहुत रिस्की हैं। इनके दोस्तों बेंच में भी मुझे कुछ अच्छे प्लेयर ही नहीं दिख रहे हैं जो खिलाने लायक हों। यहाँ से गंगाधरन को खिला सकते हैं, खिलाना चाहें, यहाँ पे दो विकेट है और बाकी बेंच में तो आप देख सकते हो, मुझे तो नहीं लग रहा कोई अच्छा प्लेयर है। तो दोस्तों आपके सामने पीएसएम का परफॉर्मेंस है, expected playing eleven with batting order इनका भी ये दिख सकता है। मुझे लग रहा है पीएसएम की टीम कमजोर है इस मैच में और इस टीम पीएसएम को हरा के एफएम की टीम फाइनल में जाएगी। बाकी दोस्तों जो हमारा फाइनल अपडेट मिलेगा, जो हमारी फाइनल टीम मिलेगी वो टेलीग्राम पे मिलेगी। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, फर्स्ट कमेंट में लिंक दिया हुआ है, क्लिक करके टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें। तो दोस्तों इस मैच का टीम क्या है अभी के लिए, चलिए टीम देखते हैं।
दोस्तों बात करें विकेट कीपिंग सेक्शन की तो इसमें अब्दुल शकूर और यहाँ से मैं दाऊद इजाज दोनों कीपर के लेके जा रहा हूँ। बैटिंग सेक्शन दोस्तों मैंने अंसार खान को अपनी टीम में रखा हुआ है, कमर अमान को टीम में रखा हुआ है, यहाँ से मोहम्मद उस्मान है मेरी टीम में। ऑलराउंडर सेक्शन से रोहन मुस्तफ़ा और दोस्तों मैंने यहाँ से आर्यन लाकरा और यहाँ से आमिर हमजा को रखा हुआ है। बॉलिंग सेक्शन दोस्तों मैंने उमैर अली, आर फरजान रजा और यहाँ से मैंने अब्दुल गफर को अपनी टीम में रखा हुआ है। कैप्टनसी दोस्तों मैंने यहाँ से रोहन मुस्तफ़ा की दिया हुआ, वाइस कैप्टन दोस्तों मैंने आमिर हमजा किया हुआ है। आफ्टर टॉस हम वाइस कैप्टन चेंज कर सकते हैं। यदि बैट फर्स्ट होता है एफएम का तो वाइस कैप्टन आप लाकरा को भी कर सकते हो, क्योंकि बैट फर्स्ट में इनका बैटिंग भी आ जाएगा, प्लस चार ओवर पूरे करेंगे, तो आप लाकरा को वाइस कैप्टन कर सकते हो। इसके अलावा यदि आप प्योर बैट्समैन को करना चाहो तो दाऊद इजाज, अब्दुल शकूर बहुत अच्छी ग्रैंड लीग कैप्टनसी का ऑप्शन रहेंगे। इसके अलावा बॉलिंग से बात करें तो गफर को कर सकते हो, उमैर अली को कर सकते हो, ये कुछ जेल के पे सी बी सी का ऑप्शन थे। बाकी स्मॉल लीग पे तो मैं इन तीनों में ही सजेस्ट करूँगा, इन तीनों में ही करें क्योंकि तीनों बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हैं। बाकी दोस्तों अभी के लिए यही टीम है, अभी के लिए मैं इसी टीम से कॉन्टेस्ट ज्वाइन करूंगा अपने, लेकिन दोस्तों फाइनल टीम नहीं है। आफ्टर टॉस इसमें थोड़ा बहुत चेंज भी हो सकते हैं, तो जो भी इस मैच का फाइनल टीम होगा आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे मिलेगा, तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में लिंक मिल जाएगा, क्लिक करके अपने तुरंत टेलीग्राम से जुड़ जाना है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर लीजिएगा। टेलीग्राम से जुड़ जाना, डिस्क्रिप्शन फर्स्ट कमेंट में लिंक दिया हुआ है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो वॉच करने के लिए दिल से धन्यवाद।